तो चलिए इस question को देखते हैं यह question आपके examination point of view से काफी important है न क्योंकि छोटा सा adjustment है जो adjustment click नहीं करता लोगों को तो इसको आप ध्यान से देखिए कि क्या हम लोग कैसे कर रहे हैं इसके several तरीके हो सकते हैं एक आपका previous किसी question में आपको दिया गया है वहां से hint भी दिया गया ह आपके exercise का कोई question है वहां से hint दिया गया हो वहां से भी कर सकते हो अदर्वाइस जैसे हम handle कर रहे हैं वैसे भी आप कर सकते हो ठीक है तो देखिए कुछ observation सेट अप करते हैं हम लोग जानते हैं कि x की power 4 का differentiation क्या होता है x की power 4 का differentiation होता है x cube है न कोफिसेंट को हम किनार रख द दीजी कि 1 अपान अगर x की power क्या होता 3 होता तो उसका क्या हो जाता 1 अपान x की power 4 होता है न अब 1 अपान x की power 5 होता तो उसका differentiation 1 अपान x की power 6 होता है नीचे एक power बढ़ जाती है इसका मतलब कि अगर हम x की power 4 बाहर कर ले है न तो क्या होने वाला है that comes out to be x into x की power 4 1 minus 1 by x की पावर 1 और 4 5 हो गया, x की पावर 5, इसको हम यहां से हम यहां लिख दे रहे हैं, 1 अपन x की पावर 5, तो जो डिनॉमिनेटर आपका रखा हुआ है, यहां पर 1-1 by x की पावर 4, इसका डेरिवेटिव, निूमरेटर कही न कहीं है, कुछ constant अर्जस करना पड़ेगा, क्या अर् और d by dx, इसका निकालेंगे आप, minus d by dx, x की पावर minus 4, मतलब minus minus plus हो जाएगा, that comes out to be 4 by x की पावर 5, 4 missing है यहां से, तो क्या कर लिया जाए, 4 multiply और 4 divide कर लिया, इसका मतलब यह आपका fx हो गया, जो डिनॉमिनेटर है, और यह f dash x हो गया, और beginning वाल exercise में आप पढ़े होंगे ठीक है, जो भी आपके instructor है, उन्होंने बताया होगा कि इसे हम लोग substitute कर सकते हैं, और हम आपको बता रहे हैं, या आपके सर भी बताये होंगे, आपके जो भी instructor है, कि यह f dash x upon fx form है, तो इसका direct आप लिग सकते हो, log of mod fx, fx मतलब 1 minus 1 by x की पावर 4, plus indefinite consistency, और यह जो 1 by 4 ब यहां लिख देंगे, एक काम और कर सकते हैं, यहां LC हम लेखे लिख सकते हैं, that means, that also could be written as a log of x की पावर 4 minus 1 over x की पावर 4 plus c, that is your final answer.